कक्षा सात, हिंदी व्याकरण, विशेषण। व्याकरण अध्ययन के निष्कर्ष। विशेषण व परिभाषा। विशेषण के भेद। परिमाणवाचक व संख्यावाचक विशेषण में अंतर। सर्वनाम व सार्वनामिक विशेषण में अंतर। प्रविशेषण। विशेषण की तुलना या अवस्था। अवस्थाओं के रूप। विशेषण शब्दों की रचना। व्याकरण परिचय। नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए। शरारती बच्चे खेल रहे हैं। काला घोड़ा दौड़ रहा है। बाग में कुछ फूल खिले हैं। मेरे पास सात रुपए हैं। बाल्टी में चार लीटर दूध है। इन सभी वाक्यों में काले मोटे छपे शब्द संज्ञा शब्द से पहले प्रयोग किए गए हैं। इनमें शरारती शब्द बच्चों की, काला शब्द घोड़े की विशेषता बता रहा है तथा कुछ व सात क्रमशः फूल व रुपयों की संख्या का और चार लीटर दूध का वज़न बता रहा है। संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता, रूप, रंग, गुण, दोष, संख्या या नाप तोल बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। विशेषण शब्द जिस संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेष्य कहते हैं। जैसे शरारती बच्चे, शरारती विशेषण, बच्चे विशेष्य, काला घोड़ा, काला विशेषण, घोड़ा विशेष्य। विशेषण के भेद। विशेषण के निम्नलिखित चार भेद हैं। गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण। गुणवाचक विशेषण। आम मीठा है। मैंने पतला व्यक्ति देखा। अच्छे काम करो। खून का रंग लाल है। इन वाक्यों में मीठा, पतला, अच्छे, लाल शब्द संज्ञा शब्दों के गुण और रंग की विशेषता बता रहे हैं। अतः गुणवाचक विशेषण है। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रंग, रूप, आकार आदि को बताते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। गुणवाचक विशेषण में संज्ञा या सर्वनाम की निम्नलिखित विशेषताएँ बताई जाती हैं। गुण, सुंदर, कुशल, अच्छा, भला, ईमानदार, होशियार आदि। दोष, अयोग्य, लोभी, झूठा, बेईमान, बुरा, दुष्ट, कंजूस आदि। आकार, छोटा, बड़ा, लंबा, गोल, चपटा, पतला, नाटा आदि।
रंग, लाल, नीला, पीला, हरा, सफ़ेद, काला, सुनहरा आदि। गुणवाचक विशेषण में संज्ञा या सर्वनाम की निम्नलिखित विशेषताएँ बताई जाती हैं। स्वाद, खट्टा, मीठा, कड़वा, चटपटा, नमकीन आदि। काल, प्रातः, सायं, प्राचीन, नवीन, दैनिक, वार्षिक आदि। अवस्था, कमज़ोर, बीमार, स्वस्थ, रोगी, निरोगी, युवा आदि। स्थान, ग्रामीण, नागरिक, भारतीय, बनारसी, नागपुरी, चीनी आदि। दिशा, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी आदि। संख्यावाचक विशेषण। मेज पर कुछ केले रखे हैं। स्कूल से सब छात्र चले गए हैं। पुस्तकालय में दो हज़ार पुस्तकें हैं। उसने गणित के पाँच प्रश्न हल किए। इन वाक्यों में कुछ केलों की, सब छात्रों की, दो हज़ार पुस्तकों की तथा पाँच प्रश्नों की संख्या बता रहे हैं। अतः ये सभी संख्यावाचक विशेषण हैं। जो विशेषण संज्ञा व सर्वनाम की संख्या बताते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, निश्चित संख्यावाचक। ये संज्ञा के निश्चित संख्या का बोध करवाते हैं, जैसे पाँच लड़के, चार पुस्तकें। अनिश्चित संख्यावाचक। ये संज्ञा की अनिश्चित संख्या का बोध करवाते हैं, जैसे कुछ लड़कियाँ, थोड़े आम। परिमाणवाचक विशेषण। पिताजी बाज़ार से पाँच किलो चावल लाए। बर्तन में दो लीटर दूध था। थैले में कुछ चावल थे। उसकी कमीज में दो मीटर कपड़ा लगता है। इन वाक्यों में काले छपे शब्द या तो तोले वज़न बता रहे हैं या मात्र लंबाई चौड़ाई बता रहे हैं। इसलिए ये शब्द परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा शब्दों की माप तोल बताने वाले विशेषणों को परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। परिमाणवाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं। निश्चित परिमाणवाचक, ये संज्ञा का निश्चित नाप तोल बताते हैं, जैसे चार मीटर कपड़ा, दो लीटर दूध। अनिश्चित परिमाणवाचक, ये संज्ञा के अनिश्चित परिमाण को बताते हैं, जैसे थोड़े चावल, कुछ घी। सार्वनामिक या सांकेतिक विशेषण, वह लड़का अच्छा खेल रहा है, उस गाय ने दूध नहीं दिया। इन पुस्तकों को मेज पर रख दो। वह पेन तुम्हारा था।
इन वाक्यों में काले मोटे छपे शब्द वह, उस, इन और वह क्रमशः लड़का, गाय, पुस्तक तथा पेन शब्दों की ओर संकेत कर रहे हैं। अतः ये संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण हैं। जो सर्वनाम शब्द विशेष का कार्य करते हैं, वे सार्वमानिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिमाणवाचक तथा संख्यावाचक विशेषण में अंतर। परिमाणवाचक विशेषण से संज्ञा की माप तोल का पता चलता है। संख्यावाचक विशेषण से उसकी गणना का बोध होता है, जैसे थोड़ा सा पानी दे दो। इस वाक्य में थोड़ा सा शब्द पानी के परिमाण को बता रहा है। अतः यह परिमाणवाचक विशेषण है, लेकिन यदि वाक्य हो, कुछ पुस्तकें दे दो तो यहाँ कुछ शब्द पुस्तकों की गिनती बता रहा है। अतः यह संख्यावाचक है। इसकी पहचान के लिए विशेष्य को देखना चाहिए। यदि विशेष्य गिने जाने वाला है तो विशेष्य संख्यावाचक होगा, और यदि विशेष्य नापा तोला जाने वाला है तो विशेषण परिमाण सर्वनाम व सर्वनामिक विशेषण में अंतर। जब कोई सर्वनाम किसी संज्ञा के स्थान पर आता है और किसी वस्तु या प्राणी की ओर निश्चय पूर्वक संकेत भी करता है तो वह सर्वनाम होता है। परंतु जब वही सर्वनाम शब्द किसी संज्ञा के स्थान पर नहीं आते, बल्कि संज्ञा शब्द की ओर केवल संकेत करते हैं तथा वहाँ संज्ञा शब्द भी दिया होता है तो वह सार्वनामिक विशेषण होता है। जैसे, वह आया, वह लड़का आया। पहले वाक्य में वह सर्वनाम है, जबकि दूसरे वाक्य में वह सर्वनामिक विशेषण है। प्रविशेषण। मैंने बहुत सुंदर लड़की देखी। इस घोड़े का रंग बहुत काला है। मुझे हल्के नीले रंग की कमीज अच्छी लगती है। इन वाक्यों में मोटे काले छपे शब्द बहुत, हल्के, क्रमशः सुंदर, काला, नीले विशेषण की विशेषता बता रहे हैं। अतः यह प्रविशेषण है। विशेषण शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को प्रविशेषण कहते हैं। विशेषण की तुलना या अवस्था, वस्तुओं, प्राणियों, स्थानों आदि को बताने या उनके आसपास से मिलान करने को तुलना कहते हैं। वस्तुओं के गुण व दोष में कमी या अधिकता होती है। इसे तुलनात्मक रूप से जाना जा सकता है। तुलना की दृष्टि से विशेषण की तीन अवस्थाएँ मानी जाती हैं। मूलावस्था, इसमें किसी प्रकार की तुलना नहीं होती। विशेषण केवल सामान्य विशेषता बताता है, जैसे उमा सुंदर युवती है, पानी गर्म है। उत्तरावस्था, इनमें दो प्राणियों, वस्तुओं या स्थानों की तुलना करते हैं और एक को दूसरे से अच्छा या बुरा बताते हैं। जैसे मोर तोते से सुंदर होता है, मोहन सोहन से मोटा है। उत्तरावस्था में जिससे तुलना की जाती है, उस संज्ञा शब्द के साथ से की अपेक्षा बढ़कर आदि शब्द लगाए जाते हैं। तत्सम शब्दों में तर प्रत्यय जोड़कर उत्तरावस्था बनाई जाती है, जैसे लघुतर, उच्चतर आदि। उत्तमावस्था। इस अवस्था में किसी वस्तु, स्थान या प्राणी को सबसे अच्छा या बुरा बताया जाता है, जैसे लता सबसे सुंदर है, हिमालय सबसे ऊँचा पहाड़ है। तत्सम शब्दों में तम प्रत्यय जोड़कर उत्तमावस्था बनाई जाती है, जैसे लघुत्तम, सुंदरतम, उच्चतम आदि। अवस्थाओं के रूप, अधिक और सबसे अधिक का प्रयोग करके। मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था। अच्छा, अधिक अच्छा, सबसे अच्छा। चतुर, अधिक चतुर, सबसे चतुर। होशियार, अधिक होशियार, सबसे होशियार। भारी, अधिक भारी, सबसे भारी। डरपोक, अधिक डरपोक, सबसे डरपोक। तर और तम प्रत्यय का प्रयोग करके। विशेषण शब्दों की रचना। अच्छा, बुरा, गंदा, साफ़, उच्च, मधुर, तीव्र आदि कुछ शब्द तो मूल रूप से ही विशेषण होते हैं, परंतु कुछ विशेषण शब्दों की रचना संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, अव्यय आदि में प्रत्यय लगाकर की जाती है। संज्ञा शब्दों से विशेषण की रचना। इक प्रत्यय, य प्रत्यय, इत प्रत्यय, आ प्रत्यय, ईय प्रत्यय, ई प्रत्यय, एला प्रत्यय, इम प्रत्यय, इल प्रत्यय, ईन प्रत्यय, आलू प्रत्यय।
उक प्रत्यय, ईला प्रत्यय, एरा प्रत्यय, मान प्रत्यय, वान प्रत्यय, वाला प्रत्यय, आड़ी प्रत्यय। सर्वनाम से विशेषण बनाना। क्रिया से विशेषण बनाना। अव्यय से विशेषण बनाना।